तो hello friends, welcome to GATE ACADEMY। आज जो है हम लोग क्या देखेंगे, फ्लूइड मैकेनिक्स का जो नेक्स्ट सीरीज में हम देखेंगे vortex motion. Vortex motion, vortex motion. अब ये वर्टेक्स मोशन है क्या चीज़, ठीक है। देखिए, जब, अ, वॉश बेसिन देखे होगे आप लोगों ने, वॉश बेसिन में वॉश बेसिन होता है, वॉश बेसिन में क्या है, जैसे ही, अ, ये, ये सिंक होता है, यहाँ से पानी क्या हो जाता है, आउटलेट हो जाता है। जैसे ही वॉश बेसिन पे क्या होता है, आप जैसे ही टैप ओपन करेंगे तो क्या हो जाता है कि वर्ल फॉर्म करता है ये, ये इसी को बोलते हैं फ्री वर्टेक्स मोशन, ठीक है। अगर ग्लास में मैं पानी ले सकता हूँ, इस, इसको फ्री बोलते हैं। फ्रीली क्या करता है, ये आउटवर्ड हो जाता है, फ्री वर्टेक्स। मैं क्या करता हूँ, ग्लास में एक गिलास वाटर लेता हूँ, इसको क्या करता हूँ, अपने हाथ से रोटेट करूँगा, ठीक है, अपने हाथ से रोटेट करता हूँ। जितना अपने हाथ से रोटेट करूँगा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फोर्स्ड वर्टेक्स, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, free vortex motion, free vortex motion. और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, forced vortex motion, forced vortex motion, ठीक है। तो हम एक एक करके चीज़ों को देखते हैं और क्वेश्चन कहाँ से आता है इस चीज़ों को हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। देखिए अब इसमें क्वेश्चन कहाँ से आता है, इस सब चीज़ों को भी क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ फ्री वर्टेक्स की, फ्री वर्टेक्स फ्लो, अब ये फ्री वर्टेक्स फ्लो क्या है, ठीक है। ये क्या होता है, इसमें जो वेलोसिटी प्रोफाइल, देखिए जब ये होगा तो ये कुछ, ये ऐसे पैराबोलिक स्ट्रक्चर बनाता है। ये क्या करेगा, रोटेट होगा तो क्या पैराबोलिक स्ट्रक्चर बनाएगा कि नहीं बनाएगा, ठीक है। तो याद रखना, जो इसमें पॉइंट लिख रहा हूँ मैं, इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसको पॉइंट को ध्यान रखेंगे। The point number one is, in this flow, in this flow fluid mass rotate due to Conservation of angular momentum, पहला पॉइंट। डायरेक्ट क्वेश्चन आया है कि फ्री मास में क्या यूज होता है, तो इसको याद रखना कौन सा इक्वेशन यूज होता है, conservation of angular momentum equation इसमें यूज होगा। दूसरा चीज, दूसरा चीज आप इसको इसमें ध्यान रखना है, दी वेलोसिटी प्रोफाइल जो होगा, the velocity profile is inversely proportional to, inversely proportional to the university pro, the universally profile, velocity profile is inversely proportional with this radius. अब ये रेडियस कौन सा है, ये रेडियस कौन सा है, ये जो रेडियस है, जब फ्लूइड फ्लो होगा तो ये जो रेडियस है ये, ये आर, तो यहाँ से जो वी होगा वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, ये आर के होता है। किसमें, किसमें आपका फ्री वर्टेक्स मोशन में, किसमें होगा ये, फ्री वर्टेक्स मोशन में, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे कि we are is equal to क्या होता है, कांस्टेंट, कांस्टेंट। तो इसी को अगर आगे सिंप्लीफाई करूँगा तो v is inversely proportional to क्या होता है, आर। ये, ये चीज़ हमको समझ में आएगा। उसके बाद दो इंपॉर्टेंट चीज़, महत्वपूर्ण चीज़ जो एग्जाम में आपको पूछता है कि पहला, इसको ध्यान रखेंगे, पहला चीज़ जो है, पहला है नो एक्सटर्नल, फ्री वर्सेस फ्री में ना, no external torque, no external torque और energy is required, no external torque और एनर्जी इज रिक्वायर्ड। दूसरा चीज, in free, in free vertex flow, in free vertex flow Bernoulli equation can be applied. याद रखना, Bernoulli equation can be applied, ठीक है। तो ये चीज़ों को क्या करना है आपको ध्यान रखना है। Now the next one, forced vortex, forced vortex. अब ये फोर्स्ड वर्टेक्स क्या है, फोर्स्ड वर्टेक्स फ्लो क्या है, ठीक है। When a fluid is rotate, force मैंने क्या बताया था कि अगर एक ग्लास में पानी भर के हम घुमा रहे हैं वो क्या है आपका फोर्स्ड वर्टेक्स है। रोटेट, रोटेटेड कर दो इसको, when a fluid is rotated about a vertical axis, about a vertical axis at constant speed, at constant speed such that, such that every particle, इस, इस जो लाइन लिख रहा हूँ उसको ध्यान रखेंगे, such that every particle, such that every particle of its has the same angular velocity, has this, ये, ये क्यों लिखा रहा हूँ पता है, क्योंकि अगर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ गए तो क्वेश्चन इसी में फंसाएगा आपको। It's has the same angular velocity, same angular velocity. Motion is known as, इस टाइप के मोशन को क्या बोलते हैं, motion is known as, motion is known as the forced vortex. इस मोशन क्या बोलते हैं, फोर्स वर्टेक्स मोशन, ठीक है। यहाँ पे v is equal to क्या हो जाएगा, आर इंटू ओमेगा, याद रखेंगे, ठीक है। और ये जो जैसे क्या होता है, ये है फ्लूइड, ठीक है, यहाँ तक पानी भरा हुआ है, ये यहाँ तक पानी भरा हुआ है। अब आपको क्या करते हो, उसको फ्लूइड से, अ, रोटेट कराते हो हाथ से, इस फ्लूइड को हाथ से क्या कराते हैं, रोटेट कराते हैं। जैसे ही हम फ्लूइड को हाथ से रोटेट कराते हैं तो यहाँ पर ऐसा फॉर्म करेगा ये, मतलब ये यहाँ तक हाइट था इसका, यहाँ तक ये हाइट चढ़ गया एच, तो ये जो एच हाइट है इसकी वैल्यू है, हाइट जो चढ़ता है, हाइट जो चढ़ा है इसकी जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगा, एच की जो वैल्यू क्या हो जाएगी, omega square R square by क्या हो जाता है ये two into ji. H is equal to क्या होता है, omega square R square divided by क्या हो जाता है, टू इंटू जी। तो इसको क्या करेंगे आप लोग, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये ये हम लोग क्या किए, खुद रोटेट करा है। बात समझ में आया क्या? तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ये वाला याद रखना है कि फ्री वर्टेक्स में जो वेलोसिटी जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू रेडियस होगा, और यहाँ पे जो वेलोसिटी जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेडियस होता है। एक क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था क्या चीज़, कि सभी फ्लूइड पार्टिकल, इसमें जो होता है सभी फ्लूइड पार्टिकल जो रहता है, देखो एंगुलर वेलोसिटी मोशन, इसमें the same angular velocity motion known as the every particle of its has the same angular, every particle, सभी पार्टिकल रहेंगे यहाँ पे, वन पार्टिकल टू पार्टिकल ऐसे करके देगा, तो याद रखना यहाँ पे एवरी पार्टिकल यहाँ पे मोशन पे रहेंगे, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पे अगर मैं वॉल्यूम निकालूं, ये क्या एक पैराबोला दिख रहा है, ये क्या एक पैराबोला दिख रहा है, तो volume of parabola, so volume of parabola, तो वॉल्यूम ऑफ पैराबोला क्या होगा, ये हो जाएगा one by two pi R का स्क्वायर इंटू एच, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ पैराबोला। तो इसको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि ये जो वॉल्यूम है इसका पैराबोला का फॉर्मूला क्या है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें जो मैं आपको, अ, बता देता हूँ। वर्टेक्स फ्लो में ज़्यादा कुछ नहीं है, बस कुछ, अ, अ, फैक्ट को याद रखना। ये जो फैक्ट जो है ये है दी सरफेस प्रोफाइल जो होगा क्या हो जाएगा, the surface profile, the surface profile of forced vertex flow is parabola. Second one, forced vertex, forced vertex required, required constant supply. ये नहीं है कि आप छोड़ दिए तो फ्लूइड मूव ही करते रहेगा, उसको क्या करेगा, कांस्टेंट आपको क्या करने का, कांस्टेंट सप्लाई करना पड़ेगा, constant supply of external energy और टॉर्क, एक्सटर्नल एनर्जी और टॉर्क। एग्जाम्पल इसका क्या है, rotating cylinder, rotating cylinder, उसके बाद इसका एक दूसरा example, cylinder, rotating cylinder, water inside the centrifugal pump, ये फ्री का नहीं है, फोर्स्ड का, ये फ्री का नहीं है। फोर्स्ड वर्टेक्स का एग्जांपल क्या है, water inside the centrifugal pump, ये क्या है, फोर्स्ड वर्टेक्स का एग्जाम्पल है। नाउ द वेरी इंपॉर्टेंट चीज, इसको यहाँ पर एक ध्यान रखेंगे कि singing, singing of, singing of suspended telephone wire, wire is, is caused by, is caused by formation of, is caused by formation of Kármán vortex। ये बस इसको, इसको इफेक्ट को याद रखना बस, कर्मान वर्टेक्स स्ट्रीट, ये जो लाइन लिखा हूँ उसको याद रखना बस। ये क्वेश्चन आ जाएगा, ये जेई में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। Sinking of suspend, suspended telephone wire is caused by the formation of the, uh, formation of the vortex street, ठीक है। तो बस इतना ही ध्यान रखना है इसमें, इसमें ज़्यादा आपको क्वेश्चन पूछता नहीं है, ये सिंपल सा चीज़ है। आ, यहाँ पे जो चीज़ें याद करना है एक बार मैं फिर से उसको रिपीट कर देता हूँ। देखिए वर्टेक्स में, ये फ्री वर्टेक्स में जो वॉश बेसिन है ये मैंने आपको बताया। उसके बाद वाटर में ग्लास करेंगे तो ये फोर्स वर्टेक्स होता है। फोर्स वर्टेक्स में आपको कंटिन्यूअस सप्लाई का ज़रूरत रहेगा, ठीक है। ये जो है आपका वी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाता है, आर होगा किसमें, फिर फ्री वर्टेक्स में। इसमें क्या होता है, conservation of the angular momentum का यूज होता है। कंजर्वेशन ऑफ मास मत लगा देना, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का यूज होता है, ठीक है। यहाँ पे v is inversely proportional to, यह मैंने बता दिया था। नो एक्सटर्नल टॉर्क एनर्जी जरूरत नहीं है in free vortex, Bernoulli equation apply होता है, लेकिन फोर्स वर्टेक्स में आपका बर्नौली का इक्वेशन जो होता है अप्लाइड नहीं होता है। इसमें देखेंगे फोर्स्ड वर्टेक्स में when a fluid is rotated about a vertical axis at constant speed such that every particle, इसको याद रखेंगे एवरी पार्टिकल किसमें रहेगा, ये <coughs> एंगुलर वेलोसिटी में रहता है, ठीक है। और ये फोर्स वर्टेक्स, अब फोर्स वर्टेक्स में ये जो, जो चीज़ें हैं इसको याद रखना। वेलोसिटी जो होता है रेडियस के इनवर्सली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। हाइट क्या होता है, omega square R square by two into g. Volume of parabola, इसको आप ध्यान रखना है किस केस में, आपके फोर्स वर्टेक्स के केस में पैराबोला बनता है। The surface profile of form flow is parabola. Forced vortex required constant supply, example है rotating cylinder. Water inside the centrifugal pump, ये क्या है आपका फोर्स इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, फोर्स वर्टेक्स का एग्जाम्पल है। ये एक इफेक्ट मैं लिखा दिया था, इस पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और जो मुख्य चीज़ सी बी टी वन किसके लिए, RRB-JE के लिए, RRB-JE के लिए सी बी टी वन का जो प्राइस है फोर डबल नाइन रखा गया है। C B T one and two के लिए जो प्राइस रखा गया है वो ट्रिपल सेवन रखा गया है। एकदम अफोर्डेबल प्राइस है ताकि आप अपने प्रिपरेशन को बेहतर बना सके और बहुत बेहतरीन तरीके से प्रिपरेशन कर सके। इसीलिए ये हमको ये, ये चीज़ें आपको प्रोवाइड किया गया है, ये चीज़ें आपको प्रोवाइड किया गया है। तो आज के क्लास में हम वर्टेक्स फ्लो को ख़त्म किए हैं, तो इतना ही करते हैं। नेक्स्ट जब हम मिलेंगे तो और भी फ्लूइड मैकेनिक्स के टॉपिक को ख़त्म करेंगे थ्योरेटिकल फॉर्म में, देन आफ्टर हम एमसीक्यू को सीरीज चलाएंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you very much, wish you all the very best.